नमस्कार, Greater Jammu Virtual के CURRENT AFFAIRS प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मैं हूं राजन वैद। आज के CURRENT AFFAIRS प्रोग्राम में हम बात करेंगे Vijay Bakaya से, जो ना बल्कि APNI PARTY के सीनियर नेता हैं बल्कि एक फॉर्मर bureaucrat भी हैं और जम्मू कश्मीर के हालात को भली भांति जानते हैं। तो आइए जानते हैं करंट इश्यूज के बारे में Vijay Bakaya से। लोगों को एक राहत देगा, आपको ऐसा लगता है?
जी, post Covid राहत तो देगा ही कि इसमें काफ़ी कुछ एलोकेशन की गई है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए कि खुदा न खास्ता आइंदा भी ऐसी कुछ वबा आ गई तो उसके लिए तैयार हो देश और सारे स्टेट। और काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बहुत बड़ी एलोकेशन की गई है, रेलवेज़ के लिए एलोकेशन की गई है। तो ये सारा एक डिमांड क्रिएट करेगा और उससे इकॉनमी को ग्रोथ मिलेगी। तो ये तो मैं समझता हूँ कि अच्छा बजट है, क्योंकि जिस तरह से सेंसेक्स ने इसको welcome किया वो संकेत है कि एक उम्मीद बंधी है कि जो इन्वेस्टमेंट होंगे अब उससे सबका भला होगा।
सर, आप chief secretary भी रहे हैं, जम्मू कश्मीर के हालात को भली भांति पहचानते हैं। जम्मू कश्मीर को जो चाहिए, एक तो यहाँ पे इंडस्ट्री आनी चाहिए, एम्प्लॉयमेंट होनी चाहिए, क्या उस दिशा में कुछ है इसमें?
देखिए, यूनियन टेरिटरी बनने के बाद पार्लियामेंट में बहुत सारे वादे भी किए गए कि यूनियन टेरिटरी बनने से बहुत चमत्कारी परिवर्तन आएगा, बाहर से इन्वेस्टमेंट आएंगे, अस्पताल खुलेंगे, इंडस्ट्री खुलेगी और इंफ्रास्ट्रक्चर का सुधार होगा। तो अभी तक तो ऐसा कुछ नज़र आ नहीं रहा है कि कोई जो रूटीन के काम है वही चल रहे हैं। अब इसमें कोविड का आना एक संकट था जिसकी वजह से सारे काम रुक गए, यही नहीं सारे हिंदुस्तान में बल्कि दुनिया भर में रुक गए। तो इस दौरान जो हमारी इत्तला है उस यहाँ की यूनियन टेरिटरी की गवर्नर के एलजी के एडमिनिस्ट्रेशन ने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए हैं जिनमें बाहर से इन्वेस्टमेंट आएंगे, अस्पताल बनेंगे, इंडस्ट्री बनेगी, सड़कें बनेंगे। तो वो प्रोजेक्ट्स कब अमल में आएंगे उसका हमें इंतज़ार है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो वादे किए गए थे वो जब तक ज़मीन पे नहीं दिखाई दें तो लोगों में एक चिंता रहेगी, एक मायूसी रहेगी।
सर, एक अहम सवाल यहाँ, यहाँ पे ये उठता है, हमेशा से ये सवाल है कि पैसा आता है <clears throat> सेंट्रल गवर्नमेंट से, जो पैकेज आता है या कुछ भी आता है, उसमें स्पेंडिंग क्यों नहीं हो पाती है, डीपीआरएस नहीं बन पाती है, वो पैसा लैप्स हो जाता है, ऐसा क्यों होता है?
देखिए, जहाँ पे मॉनिटरिंग नहीं होती है वहाँ पे ऐसा होता है। अब आपने as a head of the department पैसे जो आपके पास आए वो एलोकेट कर दिए नीचे खर्चा करने के लिए, किस पे खर्चा करना है वो भी बतला दिया, लेकिन फिर आप भूल गए ये देखने के लिए कि वो खर्चा हो भी रहा है नहीं हो रहा है, और आपने छोड़ दिया नीचे वालों के ऊपर ही। उसमें धांधलियाँ भी हो जाती हैं और रफ्तार भी कम हो जाती है, और फिर जब वो उनको उस पैसे का हिसाब देने के लिए मांगते हैं तो उनके पास हिसाब देने के लिए वो सर्टिफिकेट नहीं होती, तो और एलोकेशन नहीं आती। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है मॉनिटरिंग की। वो मॉनिटरिंग जो है इस रियासत में कमज़ोर रही है, और जहाँ जहाँ मॉनिटरिंग ठीक रही है वहाँ वहाँ नज़र भी आया है काम। बट ओवरऑल इस रियासत में पैसा जो आया है वो खर्चा उसका ठीक हुआ है, लेकिन प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनने में देर होती है क्योंकि हमारे पास पहले पहले तो इतना तजुर्बा नहीं था, लोगों को कंसल्टेंसीज नहीं थी यहाँ पे जो कि प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स बनाए। अब सब है, अब वो बात नहीं है। और यूनियन टेरिटरी में यहाँ के प्रशासन से यही उम्मीद है कि वो मॉनिटरिंग करके डेवलपमेंट का पैसा जो है उसको सही तरीके से खर्च करवाएं और लोगों के सामने नज़र आए कि जो पहले होता था उससे ज़्यादा रफ्तार से काम हो रहा है।
सर, अब इकोनॉमिक्स से हम पॉलिटिक्स की तरफ आते हैं। जब ये अभी चेयरमैन के जब चुनाव हुए तो उमर अब्दुल्ला का ये बयान आया कि ये कोई उन्हें हैरानी की बात नहीं है, क्योंकि उन्हें जैसे पहले से पता था कि जो है ये रिज़ल्ट यही होने वाले हैं। आप इस बयान को कैसे देखते हैं?
नहीं, हैरानी की बात क्यों नहीं है ये मुझे नहीं पता, लेकिन इंडिपेंडेंस बहुत सारे डीडीसी इलेक्शन में जीते और इंडिपेंडेंट का मतलब है कि वो फ्री हैं फैसला करने के लिए कि वो क्या किसी पार्टी के साथ जुड़ना चाहते हैं कि नहीं जुड़ना चाहते। तो बहुत सारे ऐसे इंडिपेंडेंट वो जीत के आए हुए कैंडिडेट, उन्होंने फैसला किया कि हम अपनी पार्टी के साथ जुड़ जाएंगे। तो इसमें हैरानी की क्या बात है। अगर एनसी को भी कहीं ज़रूरत पड़ी होगी, उन्होंने भी उनसे परसुएड करके कहा होगा कि हमारी पार्टी में शामिल हो जाओ। तो इसमें ये सियासत है जहाँ पे इंडिपेंडेंस पचास बने हों, वो किसी न किसी जमात के साथ जुड़ना तो चाहेंगे। तो हमारे विचारधारा से शायद प्रभावित होके, हाँ, और हमारे कहने पे वो हमारी पार्टी के साथ जुड़े हैं। तो इसमें कोई परेशान होने की बात नहीं है। ये तो हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि हमारी विचारधारा का प्रचार हो रहा है और जो हमारे लोग हैं वो इस विचारधारा को समझ के ये समझते हैं कि ये खोखले नारों की विचारधारा नहीं।
नहीं, ये उसलिए उन्होंने इसलिए कहा होगा क्योंकि उन्होंने इससे पहले इल्ज़ाम भी लगाया था कि जो है धांधली की गई है, लोगों को जो है डराया गया है, धमकाया गया है। ऐसे बयानों को कैसे देखते हैं?
देखिए, डराया या धमकाया गया है ये तो बिल्कुल बेबुनियाद सा इल्ज़ाम है। क्यों डराएगा कोई, क्यों धमकाएगा? अब हमारे दो चेयरमैन बन गए, हमारे दो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स बन गए, तो वहाँ पे तो हमारी अक्सरियत थी ही और बाकी लोग जो है वो वहाँ पे आ गए हमारे साथ, तो ये नेचुरल प्रोसेस है। तो बाकी जहाँ पे हमारी अक्सरियत नहीं है और जहाँ हमारे साथ नहीं जुड़ पाए हैं लोग, वहाँ हमारा बोर्ड नहीं है। तो ये तो एक रूटीन की प्रोसेस है, पॉलिटिकल प्रोसेस है।
सर, Shah Fesal जो है एक आईएएस ऑफिसर टॉपर जो है आ, कभी यू टर्न ले, लेते हैं, कभी उनका जो है हृदय परिवर्तन हो जाता है। अब देखते हैं कि क्या जो जब उनका चुनाव हुआ था उस पोस्ट एज ए टॉप जो उन्होंने किया था, कहीं ना कहीं वो एक रॉन्ग डिसीजन था।
मैं तो ज़ाती तौर समझता हूँ कि बहुत ही गलत डिसीजन था। उनके मुश्किल से आठ या नौ साल हुए थे नौकरी करने के करने में, वो टॉपर थे, उनको बहुत भविष्य उनका उज्जवल हो सकता था और यहाँ की रियासत की जो थी उस वक़्त उसकी जनता की बड़ी वो सेवा कर सकते थे, बड़े बड़े ओहदों पे जा सकते थे। उनका ये फ़ैसला कि मैं सरकारी नौकरी छोड़ दूँगा और एक ऐसे जमात के साथ चलूँगा जो नई है, शायद उनको विचार था कि वो नौजवान हैं तो इस रियासत के सारे नौजवान उनके पीछे पीछे चलेंगे। तो मैं बुनियादी तौर तो मैंने पहले ही समझा था कि गलती की है, बाद में उन्होंने अपना फ़ैसला बदलने से साबित किया कि उनको गलती का एहसास हुआ।
तो अब जो जो जैसे उनके बयान अब जो है एक तरह से नेशनलिस्ट जो उनकी अप्रोच अब सामने आने लगी है, क्या चाहते क्या हैं, क्या लगता है वापसी चाहते हैं?
नहीं, कोई ना कोई मुकाम तो उनको हासिल करने की कोशिश कोशिश तो वो करेंगे ही, क्योंकि अब नौजवान हैं और उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन में भी देखा है और सियासत में आके भी देखा है, तो अब वो पब्लिक लाइफ में रहना ही चाहेंगे और उनमें थोड़ी सलाहियत तो है ही, तो वो समझते होंगे कि और समझ गए हैं, जैसा कि बहुत सारे हमारे इस यूनियन टेरिटरी के लोग समझने लगे हैं कि देश के साथ जुड़े रहने के बगैर चारा नहीं है। हमें इस हकीकत को मानना पड़ेगा कि डेवलपमेंट के बगैर और कुछ बात नहीं है और ये खोखले नारे उनसे आगे नहीं चले, उससे हमको नुकसान ही हुआ। तो इसी सोच की वजह से ये चाहते होंगे कि पब्लिक लाइफ में कोई इनको मुकाम मिले। अब पब्लिक लाइफ में अपने तौर पे किसी की मदद के बगैर मुकाम लेने की कोशिश उनकी नाकाम हुई। अब वो हो सोचते होंगे कोई सियासी जमात उनका हाथ थामे और उनको आगे चलाए। तो ये उनका अपना फैसला है।
तो ये थे Vijay Bakaya साहब, जिन्होंने ये कहा है कि union budget एक अच्छा बजट है और जम्मू कश्मीर के हवाले से भी इसका फ़ायदा पहुंचेगा जम्मू कश्मीर को। और जो Shah Fesal का जहां तक सवाल है, इन्होंने साफ कहा है कि अब जो है हृदय परिवर्तन जो है Shah Fesal का हुआ है और ये अच्छी बात है, देर आए दुरुस्त आए। फिलहाल मेरे साथ इतना ही। CURRENT AFFAIR के अगले प्रोग्राम में फिर से मुलाकात होगी। नमस्कार।